Welcome friends, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। कल का हॉलीडे होने के बाद आज फिर से शिबा के बारे में नई अपडेट्स के साथ ये वीडियो आप लोगों के लिए बना है। फाइनली आप लोगों को मालूम पड़ गया होगा या नहीं पड़ा होगा तो आप जान लीजिए कि आज के दिन में यार कोइन अचानक से गिर गया है Shiba Inu, और अपने इस स्तर से नीचे गिरते हुए जो कि यार 72 के आसपास बना हुआ था काफ़ी समय से, वहाँ से गिरकर यहाँ पर 69 पॉइंट्स पर आ गया है। यानी कि पाँच जीरो के बाद की बात कर रहा हूँ मैं, 69 पर आ गया है। और रेगुलर ये जो ग्रोथ हुई है क्यों हुई है, क्या मायने हैं, और फ्यूचर में यार इस कोइन के ऊपर क्या राय बनाए हम, क्या इसमें इन्वेस्ट करें या फिर ये डेड वो कोइन हो गया है, कुछ नहीं होगा इसका, हमारा पैसा वैसे ही बर्बाद धीरे धीरे हो रहा है। क्योंकि जिस टाइप से लोग यहाँ पर देखते हैं, अगर कोई नया बंदा आता है या फिर पुराना बंदा अचानक से शिबा पर आता है तो वो यही देखता है उन्हें कि यार ये कोइन कर क्या रहा है। सिबेरियम लॉन्च हो गया, यहाँ पर कुछ अपडेट भी आ गए, उसके बावजूद कोइन रेगुलर बेस पर डाउन होता जा रहा है। अगर यहाँ पर मैं ग्राफ दिखाऊँ पिछले तीन चार महीने का, तो रेगुलर बेस पे अगर यहीं से देख लो आप, फरवरी से ही रेगुलर बेस पे डाउन की तरफ जा रहा है। बीच में ग्रोथ आई तो उसका कोई अंतर नहीं है। तो यहाँ पर कोई भी यार शंका में आ जाएगा कि यार शिबा का क्या करूँ मैं, क्या सेल कर दूँ। तो आज हम यही जानेंगे और इसका थोड़ा फ्यूचर भी डिस्कस करेंगे कि क्या हो सकता है, क्योंकि ये जो गिरावट आई है ना, कहीं ना कहीं लोगों को यार निराश करती है, क्योंकि हम रेगुलर बोलते हैं कि अच्छा परफॉर्मेंस करेगा करेगा, और कब करेगा भैया, क्या इस इंतज़ार में तो बैठे नहीं रहे। दूसरे कॉइन है बहुत सारे हैं, कोई क्रिप्टो मार्केट अछूता तो है नहीं, बहुत सारे कॉइन है उसमें इन्वेस्ट करते हैं। तो चलिए इसको आगे हम बढ़ाते हैं। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं, ये जो ग्रोथ हुई है, जो गिरावट आई है, या सॉरी ग्रोथ का नाम ले दिया मैंने, जो गिरावट गिरावट आई है वो किस कारण आई है, ये डाउनफॉल क्यों आया है। तो इसका सीधा सा इम्पैक्ट आपको बहुत सारों को तो मालूम पड़ गया होगा। पहला तो रीज़न है बिटकॉइन। बिटकॉइन यहाँ पर नीचे गिर गया। बिटकॉइन नीचे गिरने से पूरा क्रिप्टो मार्केट नीचे गिर गया। अगर आप देखेंगे तो 1.56% डिक्रीज़ हुआ है लास्ट डे में मार्केट, जहां पर मार्केट 1.09 ट्रिलियन डॉलर था, 7 हो चुका है यहां पर। तो मार्केट में ये गिरावट डेढ़ परसेंट की काफ़ी बड़ी है और इसका इम्पैक्ट बिटकॉइन के कारण पड़ा है। बिटकॉइन डाउन होने से पूरा क्रिप्टो मार्केट डाउन हुआ तो ऑब्वियसली शिबा भी डाउन होगा, क्योंकि इसका अगर आपने देखा होगा जब बिटकॉइन अचानक से बढ़ा था एक हज़ार डॉलर, तो उसका फ़ायदा बिटकॉइन शिबा को भी मिला था, शिबा भी बढ़ा था। तो अब डाउन जाएगा तो ऑब्वियसली यार वो भी डाउन जाएगा, क्योंकि मार्केट तो यार सेंटिमेंटल पर चलता है ना यार, सब चीज़ें एक के पीछे एक चलती है। तो यहाँ पर जो हम देखिए वीडियो लाइक कर दिया करो यार, चैनल सब्सक्राइब कर लिया करो, क्योंकि नया चैनल आप लोगों को सपोर्ट की आवश्यकता है भाई। अगर यहाँ पर देखोगे तो वॉल्यूम देख लीजिए 108% और वो भी ग्रीन में है। क्या समझे इसका मतलब? पैसा आया है यहाँ पर, ट्रांजेक्शन लपक के हुआ है और पॉजिटिव ट्रांजेक्शन यानी कि खरीदारी हुई है। अब ये खरीदारी कब का है? ये 24 घंटे का वॉल्यूम है और ये जो गिरावट है ये 24 घंटे से कुछ घंटे पहले की, यानी कि हम हाफ हाफ भी करें तो 16 घंटे पहले की गिरावट है। और ये जो अचानक से वॉल्यूम बढ़ा है ये अगले इस लास्ट 16 घंटे का है या 15 घंटे का मान लो। तो कहने का मतलब ये है कि जैसे मार्केट गिरावट हुई है यहाँ पर तेज़ी से पैसा आया है, ट्रांजेक्शन हुए थे। ट्रांजेक्शन क्यों हुए? क्योंकि यहाँ पर गिरावट दर्ज हुई, मार्केट गिरा तो लोगों ने बेचा तो ट्रांजेक्शन हुआ, फिर लोगों ने बाय किया। ब्लू व्हेल इसमें एक्टिव रहते हैं ऐसे मामलों में, क्योंकि यही लोग इस प्राइस को कंट्रोल भी करते हैं। आप भले ही अप्रत्यक्ष रूप से ये जुड़े रहते हैं, देखो बड़े बड़े प्लेयर हैं, प्राइस को कैसे कंट्रोल करना है इनको सबको पता है यार, हम लोग तो सब उल्लू बनते रहते हैं इसमें। तो कहने का मतलब इन्होंने प्राइस को डाउन किया। अब यहाँ पर जो ग्रीन दिख रहा है इसका अंतर क्या है, ये देखो प्राइस यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये अचानक से ग्रोथ बढ़ी है, यहाँ से लेकर ऊपर की तरफ गया है मार्केट, तो ग्रोथ यहीं पर दिख रही है और इसी कारण से ये वॉल्यूम अचानक से यहाँ पर इंक्रीज हो गया, क्योंकि पैसा आया, मार्केट यहाँ पर पहुँचा है। अब इनको भी पता है और आपको भी पता है, और मैं आपको बता दूं नहीं पता है तो, कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा और ये जो 72 पर जब से चल रहा था मार्केट, ये भी क्रॉस करेगा, 72 से भी पार निकलेगा और एक अच्छी यहाँ पर पंप देखने को मिलेगा, क्योंकि मार्केट यहाँ पर तो रुकेगा नहीं, ऊपर ही जाएगा। मार्केट अगर पूरा ओवरऑल मार्केट गिरता है ना तो ये ऑब्वियसली बढ़ भी जाता है। यहाँ पर शिबा अकेली गिरती है तो फिर वो बढ़ने में थोड़ा प्रॉब्लम रहती है, बट एकदम अचानक से मार्केट गिरता है तो रिकवरी कर लेता है, क्योंकि देखो वॉल्यूम यहाँ पर बढ़ गया तो ये संकेत ही तो है कि मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। और यहाँ पर बिटकॉइन का अगर आप देखें तो बिटकॉइन में भी वॉल्यूम तिरसठ परसेंट इंक्रीज़ हो गया, तो मार्केट ऊपर की तरफ होने लग चुका है। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं ग्रीन बन गई है कैंडल। तो यही चीज़ें हैं, अगर इस चीज़ को सही से नोटिस आप करोगे तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बनाओगे। अब आप कहोगे कि सर यार वो 69 पर है कॉइन, 70 पर पहुँच पहुँच गया है लगभग अभी के अभी, तो अभी ये 72 या 73 पॉइंट पर पाँच जीरो के बाद पहुँच भी गया तो क्या फ़ायदा, कितना बड़ा प्रॉफिट हम बना लेंगे। लेकिन आपको मैं बता दूं ब्लू व्हेल यहाँ से बड़ा प्रॉफिट बना लेती है, क्योंकि उनकी क्वांटिटी ज़्यादा होती है, वो ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं। अब ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे तो भले ही परसेंटेज कम भी है, लेकिन वो अच्छा प्रॉफिट निकाल लेते हैं। अब हम लगाते हज़ार दस हज़ार रुपये या थोड़ा ज़्यादा लगा देंगे तो हमारा प्रॉफिट क्या बनेगा। अगर वही एक व्यक्ति एक हज़ार लगा रहा है, एक व्यक्ति दस हज़ार लगा रहा है और एक व्यक्ति एक करोड़ रुपये लगा रहा है, तो भैया वही प्रॉफिट अगर हम माने।
कि वन परसेंट प्रॉफिट है, लेकिन तीनों का तो डिवाइड अलग अलग हो जाएगा ना, प्रॉफिट तो अलग अलग मिलेगा ना। एक हज़ार वाले को क्या मिलेगा, एक रुपया, एक परसेंट कितना हुआ, सौ रुपये वाले को तो, एक हज़ार वाले को तो दस रुपये मिलेंगे, ठीक है। लेकिन वही एक लाख लगाने वाले और एक करोड़ लगाने वाले को तो फ़ायदा हुआ ना। तो बस यही गणित है यार। और अब फ्यूचर की थोड़ी सी बात कर ले तो देखिए Shiba Inu future तो ब्राइट है, ये तो आप लिख के रख लो, प्राइस Shiba Inu ज़रूर बढ़ेगा। कुसामा जी ने आठ से दस महीने का सिबेरियम के असर दिखने में लगाया बोला है, तो आठ दस महीने तो वो मान के चलो। उसके बाद यहाँ पर बिटकॉइन की जो प्राइस है, मैंने लास्ट वीडियो में कई अपडेट दिए हैं, चालीस हज़ार के स्तर तक पहुँचेगा बिटकॉइन, तो वहाँ से इसको पंप मिलेगा शिबा को, क्योंकि बिटकॉइन की प्राइस के ऊपर डिपेंड करती है शिबा की प्राइस, तो वहाँ से एक बूस्ट मिलेगा। और अभी हाल ही में मैंने एक लास्ट वीडियो में बताया था कि जो सियोतोशी कुशामा है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई टेक्निक पर भी काम कर रहा है, एक प्रोजेक्ट लेकर आ रहा है किसी कंपनी के साथ ज्वाइंट, तो वहाँ लाए तो वो भी एक अच्छा प्रोजेक्ट होगा, क्योंकि भविष्य में एआई का ज़माना है और क्रिप्टो करेंसी जो भी एआई बेस्ड है वो अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है। तो जो कुसामा है ना, वो पूरा विज़न उनका फ्यूचर विज़न है। ब्लॉकचेन लेकर आए, उनको पता मीम टोकन की मीम कैटेगरी ख़त्म हो गई है, मीम कॉइन को कोई नहीं पूछेगा, है ना। डोज कॉइन की बात अलग है, वो एलोन मस्क उसको बढ़ाते रहेंगे, लेकिन बाकी कॉइन को कोई नहीं पूछेगा, तो वो ब्लॉकचेन में आ गए। ब्लॉकचेन का फ्यूचर ब्राइट है, उनको पता है एआई और ज़्यादा आने वाले समय में बढ़ेगा, तो एआई टेक्निक ले आए। तो भविष्य ओरिएंटेड काम कर रहे हैं कुसामा, भले वो पब्लिक के सामने ज़्यादा आ नहीं रहे, स्टेटमेंट नहीं दे रहे, लेकिन लगे हुए हैं वो, तो कहीं ना कहीं शिबा को प्रॉफिटेबल बनाने की दिशा में काम कर रहे हैं, जो कि भविष्य के लिए अच्छा है। एक लीडर की यही तो पहचान है कि अपने प्रोजेक्ट को वो हमेशा मॉनिटर करते रहे और समय के साथ चेंज करे, उसमें समय के साथ वो चेंज कर रहे हैं अपने आप को, तो वो एक अच्छी चीज़ है। तो यही सब चीज़ें हैं, तो भविष्य तो Shiba Inu का ब्राइट है, सब्र रखिए, फल ज़रूर मिलेगा। और इसी के साथ इस वीडियो में एंड करता हूँ। चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो लाइक कर देना। नमस्कार।